हाय एवरीवन, स्वागत है आपका रसोई विद गपशप में। आज मैं बनाने जा रही हूँ स्वीट डिश की रेसिपी। घर में पड़े हुए सामान से बना लेंगे आप, जब भी मीठा खाने का मन हो झटपट से बना लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें एक कटोरी शुगर डाल देंगे। चीनी को कैरमलाइज करना है हमने। धीमी आंच के ऊपर इसको हल्के धीरे धीरे मेल्ट होने देते हैं। ये देखिए चीनी हमारी मेल्ट होने लगी है। आंच को थोड़ा और धीमे कर देते हैं। चीनी को हमने मेल्ट करना है और इसको कैरमलाइज करना है, हल्का सा रंग देना है। बस इस प्रोसेस में थोड़ा ध्यान रखना है कि जल नहीं जाए चीनी। चीनी को हमने ज़्यादा पकाया तो वो कड़वाहट देने लगेगी। तो धीमी आंच पे धीरे धीरे इसको हम मेल्ट कर लेते हैं। देखिए चीनी हमारी मेल्ट हो गई है, अच्छा सा कलर आ गया है इसका। गैस को बंद कर देते हैं और इसके अंदर अब हम डालेंगे एक गिलास दूध। गैस को चला के अब हम इसको मेल्ट कर लेते हैं और जल्दी हो जाएगी। आप ऐसे ही ये टेक्सचर देके घबराइएगा नहीं, ये अपने आप मेल्ट हो जाएगा अभी धीरे धीरे। इसको मेल्ट कर लेते हैं। देखिए चीनी मेल्ट हो गई है अच्छे से। अब हम इसको बंद कर देते हैं और अपना आगे का प्रोसेस करते हैं। और मिठाई बनाएंगे हम ब्रेड से। ब्रेड से बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है, एक बार मेरे कहने से आप बना के देखिएगा। ब्रेड के मैंने इस तरह से टुकड़े कर लिए, 4 पीस थे ये। इसको हम पल्स मोड के ऊपर चलाकर इसको दरदरा सा पीस लेंगे, जैसे ब्रेड क्रम का टेक्सचर होता है ना, उस तरह से। और बीच में ही मैं इसके डाल रही हूँ ये 2-3 इलायचियों को हमने थोड़ा कूट लिया है, थोड़ा इसके अंदर ग्राइंड हो जाएंगी। एक पैन चढ़ा लिया हमने, इसके अंदर हम डाल रहे हैं 1 चम्मच घी। साथ ही हम डाल देंगे इसके अंदर ये जो हमने ब्रेड को ग्राइंड किया है, और इसको लगातार चलाते हुए घी के साथ हम भून लेंगे। इलायची हमारी पिस गई है, बीच में ये जो छिलके दिख रहे हैं इनको हम निकाल देते हैं। एकदम दानेदार और बहुत ही बढ़िया मिठाई बनेगी। जब तक आप बताओगे नहीं तो पता भी नहीं चलेगा कि ये आपने ब्रेड से बनाई है। ये देखिए ब्रेड हमारे अच्छे से भुन गई है, कलर चेंज हो गया है इसका। इसके अंदर हम डाल देंगे 1 कटोरी मिल्क पाउडर। हल्का सा मिक्स करके इसको साथ ही हम इसमें डाल देंगे ये हमारा दूध जो हमने कैरमलाइज किया था।
और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कितना दानेदार इसका टेक्सचर है। देखिए 5-7 मिनट हो गए हैं हमको लगातार चलाते हुए। आप इसमें नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है तो। देखिए बढ़िया सा हमारा मिक्सचर बिल्कुल डो जैसा हो गया है। ये देखिए एक हमने ट्रे को ग्रीस कर लिया है और ये बटर पेपर रख दिया है। इसके ऊपर अब हम इसको निकाल लेंगे और इस ट्रे में निकाल लेंगे। थोड़ा सा घी लगा देते हैं ताकि, और इसको एक साथ कर लेते हैं। थोड़ा सा हम इसके ऊपर ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। इसको हमने दरदरा पीस लिया है बादाम और काजू को, और हल्का हल्का सा इसको टैप कर देते हैं ताकि ये इसके ऊपर चिपक जाए अच्छे से। इसको ठंडा होने देते हैं। जम गई है अच्छे से हमारी ये बर्फ़ी और इसको 2 घंटे हो गए हैं। इसको प्लेट पे निकाल लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया और सॉफ्ट हमारी मिठाई बनी है। मैंने इसको फ्रिज में नहीं रखा था, बाहर ही इसको रहने दिया है और बहुत ही अच्छे से बढ़िया से देखिए बहुत सॉफ्ट है। ये देखिए कितनी बढ़िया सी, बहुत सॉफ्ट है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सी हमारी बहुत ही डिलीशियस मिठाई बन के तैयार हुई है। बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी है। ये देखिए बहुत अच्छा टेक्सचर है इसका और बहुत ही स्वादिष्ट है। एक बार आप इसको ट्राई ज़रूर करें और इन्जॉय करें। तो मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय, खुश रहिए।